Hello guys, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने वाली हूँ एकदम झटपट और एकदम इंस्टेंट बनने वाली Tuhar dal और chawal से बनने वाली khichdi। तो चलो बिना टाइम वेस्ट की रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक बाउल ले लेना है, उसमें डाल देना है chawal और इसके बाद इसमें डाल देंगे Tuhar dal और फिर डाल देना है पानी। अच्छे से साफ धो लेना है इसको साफ पानी से। उसके बाद पानी निकाल के फिर पानी डाल देंगे और फिर इसको ढक्कन लगाकर 10 मिनट के लिए रेस्ट दे देंगे। यहाँ पर ले लेनी है Imli और इसके अंदर फिर बार से पानी डाल देंगे और Imli को भी भिगा कर रख देंगे। इसके बाद कुकर ले लेना है और कुकर में डाल देना है Oil, साथ में इसके अंदर डाल देंगे Ghee और अच्छे से इनको गर्म होने देंगे। इसके बाद इसमें डाल देना है Rai और फिर डाल देंगे आलू। आलू को इस तरह से बड़े बड़े पीसेस में कट करके डालोगे ना तो भी चलेगा, ठीक है। साथ में इसके अंदर डाल देनी है ग्रीन मिर्ची। तो इसी तरह से आपको भी कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर हम लास्ट में डाल देंगे Tomato. तो Tomato को भी इसी तरह से बड़े बड़े पीसेस में कट करके डाल देना। इसके बाद यहाँ पर डाल देनी है काली मिर्च, साथ में डाल देंगे थोड़े से Kadi patta और फिर अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और 2 से 3 मिनट के लिए पका लेंगे। 2 से 3 मिनट होने के बाद यहाँ पर डाल देना है Tej patta और फिर सारे मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ Red chilli powder, वो आप अपने हिसाब से डाल देना, आपको जितनी स्पाइसी चाहिए ना उस हिसाब से। Dhaniya powder डाल देंगे, Haldi powder डाल देना है, साथ में इसके अंदर डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार, थोड़ी सी Hing डाल देना। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और 2 से 3 मिनट के लिए मसालों को भी एकदम अच्छे से पका लेंगे। 2 से 3 मिनट होने के बाद इसके अंदर डाल देना है भिगी हुई दाल और chawal जो अभी भिगा के रखा था ना वो इसमें डाल देंगे। फिर इसके अंदर थोड़ा सा और पानी ऐड कर देंगे और फिर इन सब चीज़ों को एकदम अच्छे से मिला लेना है और ऑलमोस्ट ये khichdi हमारी बनकर रेडी हो जाएगी। तो ढक्कन लगाकर सीटी ले लो और सीटी लेने के बाद लास्ट में जो हम लोग ने Imli, Imli भिगा कर रखी थी ना वो Imli का पानी छन्नी की मदद से छान लेना और फिर इसके अंदर डाल देना। और फिर इसके अंदर डाल देंगे हरा धनिया। इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट करके डाल देना। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और 2 से 3 मिनट के लिए कुक कर लो और फिर गर्मा गर्म सर्व करो। बहुत ही सिंपल तरीके से ये khichdi बनती है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करना ये वाली रेसिपी, आपको बहुत ही पसंद आएगी। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ऐसी ही रेसिपी वीडियो के लिए मुझे फॉलो करें। Enjoy, thank you.